आप सभी को शांति गुपता का नमस्कार, स्वागत है आप सभी का गर्व क्लासिज में, आज हम बात करेंगे DSSB Nursery Teacher Postcode 43 बटे 21 की First of all मैं आप सबको ये बताना चाहूंगे कि इन वीडियो को बनाने का मोटिव से पेरा इतना है कि कि मैं जो भी बच्चे entity की preparation कर रहा है उसकी help कर सकूँ तो अगर आपको मेरी ये वीडियो informative लगती है तो आप प्लीज like और subscribe करें आज हम बात करेंगे OBC NCL की कि जो भी बच्चे OBC की category में आते हैं उनको non-criminal certificate जो है वो कब का चाहिए second हम बात करेंगे कि इसके exam कब होने के chances है थर्ड हमारा है इसका study plan हमने form तो fill कर लिया पर हमारी study की क्या planning होनी चाहिए जिसे कि हम जो भी है हमारा ये paper crack हो सके हम इसमें हमारा इसमें selection हो सके next है हमारा best book इसके preparation के लिए हमारे पास जो है हमारी study material क्या होनी चाहिए आज हम उस पर भी discuss करेंगे तो हम सबसे पहले बात करते हैं OBC NCL की पहले मैं आप सब को बता दूं कि जो भी वच्छे OBC की category में आते हैं तो यह जो है vacancies है यह Delhi government की है तो आपके पास जो certificate होना चाहिए वो Delhi state government का होना चाहिए आपका central का OBC नहीं चलेगा आपका जो भी certificate है वो Delhi state government का होना चाहिए Delhi state government का OBC ही इसमें allow है क्योंकि कई सारे बच्चे यह उनकी queries होती है कि जो हमारा तो जी other state का है हम वहां के OBC है तो हम क्या Delhi में भी OBC में count होंगे तो जी नहीं आप उसमें Delhi में OBC में count नहीं होंगे Delhi में OBC में count सिर्फ और सिफ Delhi state के OBC ही आएंगी नेक्स्ट हमारा जो है यह OBC NCL होता क्या है तो OBC NCL non criminal certificate होता है जो कि आपका income status बताता है यह आपका SDM office से बनेगा जो भी आपके nearby SDM है जो भी आपके locality की है तो आप वहां जाएए वहां से आपका यह NCL बनेगा नेक्स्ट है हमारा इसकी validity क्या है तो बच्चे जो यह NCL है यह एक साल के लिए valid होता है 1st April to 31st March आपका यह एक साल के लिए ही valid होता है नेक्स्ट है आपका इसका आपको old चाहिए या new चाहिए तो आप अगर form fill करते हैं तो उसमें notification है उस notification को अगर आप देखते हैं तो वहां पर साफ साफ लिखा हुआ है कि जो भी आपका NCL होना चाहिए OBC का certificate हो NCL हो तो वो आपका closing date of advertisement है आप वहां पर देख सकते हैं उसक notification को detail में आप read कीजिए वहां पर आपका ये साफ साफ लिखा हुआ है कि जो भी आपका NCL का certificate होना चाहिए वो closing date तक का होना चाहिए closing date इसकी कब की है 24th June तो आपका जो certificate होगा आपका वो 24th June तक का ही चलेगा उसके बाद अगर आप 25th June का भी होता है तो फिर थोड़ी दिक करताती है डीवी के time पर इसलिए मेरी माने तो आप सब इस date से पहले ही जाकर अपने अपने NCL certificate का बनवाले अब at the time of DV होता क्या है डीवी के time पर जो है आपके दो NCL certificate देखे जाते हैं एक तो old date का जो भी आपका advertisement आई थी उसकी जो last date थी advertisement की last date तक की आपका देखा जाता ह है और second आपका देखा जाता है कि डीवी के time का आपका डीवी के time जो भी आपका current year चल रहा होगा आपका उस time का देखा जाता है माल लीजिए आपका जैसे अभी आई vacancy 2021 में आई हुई है इसमें आपका ये जून का और 24 जून का हो चलेगा तो आपके पास एक तो ये certificate आप 2022 में April में होती है तो आपके पास जो है वो इस date का भी आपके पास certificate होना चाहिए क्योंकि इस जो ये 2021 वाली है इसकी validity मार्च तक की है मार्च में ये invalid हो मतलब invalid तो हम नहीं बोल सकते तो इसकी validity खतम हो जाएगी आपको इसको renew करवाना पड़ेगा तो आपके पास ये दोनो ही होनी चाहिए अगर आपको इससे related और भी कोई confusion है तो आप मुझे comment box में comment कर सकते हैं मैं पूरी कोशिश करूंगी आपके comment को आपके questions को resolve करनेगी तो next हम बात करते हैं कि इसके जो है और उसके exam हो गए थे आपके 19th November को आपका उनिस November को इसका exam हो गया था on the same year 2020 में ही exam हो गया था it means कि आपको जो है धाई महीने ही मिले थे इसकी preparation के लिए तो अभी भी हम यही कह सकते हैं कि अभी थोड़ी सी situation normal नहीं है COVID की वज़े से पर जैसे ही COVID का थोड़ा सा situation इससे normal हो होती है तो DSSB आपके exam जो है conduct कर लेगा तो हम बोल सकते हैं कि आपके जो exam है September August September तक हो जाएंगे next है हमारा इसकी study planning जी अब हमने form फिल कर लिया हमारा form फिल हो गया पर हमें इसकी study की planning कैसे करनी है हमें इसकी पढ़ाई कैसे करनी है कि हमारा जो है यह paper qualify हो जाए हमारा selection हो जाए तो मैं तो क्या करती हूँ मैं हमेशा ही कोई भी अगर मेरा exam होता है उससे पहले जो है मैं अगर मेरा कोई exam होता है तो सबसे पहले मैं previous year के paper solve करती हूँ उसका benefit क्या होता है बचे आप देखिए अब क्या होता है कि जब हम कोई previous year का paper solve करते हैं तो सबसे पहले तो हमें यह पता लग जाता है जी कि हमारी तयारी किस हिसाब से हमें कितनी और मेहनत करनी पड़ेगी second चीज क्या होता है कि आप एक paper को लेते हैं माल लीजे आपका 200 number का paper है जिसको कि आपने 2 घंटे में solve किया हा लेकिन एक चीज याद रखना 2 घंटे का मतलब 2 घंटे ही है आपको proper 2 घंटे बैठना है और उस paper को solve करना है यह नहीं कि आप 10 मिनट बाद फिर उठ रहे हैं 10 मि नंबर आते हैं मतलब आपके 80 question जो है वो ठीक है और 120 question गलत है तो आपको इससे यह benefit होगा कि आपको यह पता लगेगा कि जो यह 120 number के question है तो वो जिस भी topic से आया है तो आपके किस topic में problem थी कि आपके 120 question गलत हो गए आपको वो topic पता लग जाएगा अब इससे क्या होगा कि आपको topic पता लगेगा तो आपके मन में यह होगा कि मैं इसका solution ढूंडू आप book search करेंगे वीडियो सर्च करेंगे और आप इसके solution तक पहुँचेंगे इससे आपको benefit यह होगा कि जो भी आपके topic जो थे वो clear जो नहीं थे वो आपके clear हो जाएगे पर हां मैं यह जरूर कम से कम दो से तीन दिन दे और जो भी आपके topic जो थे वो आपके नहीं हुए थे उन topic को search करें उनको पढ़े उन पर महनत करें जिससे कि वो आपका topic जो है वो अच्छे से cover हो जाए फिर इससे आपके आपका अगले दो-तीन दिन में यह होगा कि आपके पास जो है दोस्तों कोश्चन का आपके बस 200 कोश्चन जो है आपके आपका material हो जाएगा आपको 200 कोश्चन आते होंगे तो यह आपके 200 कोश्चन अगर next किसी भी exam में आते हैं तो आप इनको solve कर पाएंगे और साथ ही साथ आपको यह भी पता लग जाएगा कि आपको कौन से topic में दिख कर थी तो वो topic भी आपका cover हो जाएगा तो सबसे पहले आप previous year के paper ले उनको solve करें और ज़रूर comment box में अपने comment करें कि आपके previous year में कितने marks है next है हमारा इसकी best book तो बुक तो सारी ही best होती हैं बस बच्चा पंडे वाला होना चाहिए फिर भी help के लिए मैं यह कहूंगी कि आप अपनी course के book read कीजिए जब आपने ECC का course किया होगा तो आपके उस टाइम की जो भी books थी आप उन books को read कीजिए वह आपकी बहुत जादा help करेंगी अगर फिर मेडियम की बात करें तो नसीम सिद्धी की राइटर थे नसीम सिद्धी की राइटर है इसके आप उनकी book लीजिए उनकी total 4 books है उन book को आप पढ़िए आपका पूरा ECC का जो है आपका second part के लिए आपका cover हो जाएगा और अगर आप Hindi मेडियम की बात करें तो book आती है प्रि आप इसके अलावा जो है आप एन आई ओएस की बुक ले सकते हैं आप उन बुक को रीट कीजिए उसके अलावा आपके पास N.C. ERT का भी option है आप इसकी भी 11th या 12th class की आप psychology की books पढ़ सकते हैं तो आपको जो है second part के लिए आपकी इन books से अच्छा material आपको नहीं मिलेगा तो आप इन से तयारी करें आपकी बहुत ही अच्छी preparation होगी फिर भी अगर आपको कोई और problem आती है तो आप मुझसे पूच सकते हैं आज के लिए इतना ही आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब